जिनका पिछली बार ssc gd का रहा होगा उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिन जिन मेरे जिन साथियों का पहली बार ssc gd का रिटन एग्जाम लगा है, जो कि नेक्स्ट मंथ होने वाला है, जैसा कि आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर ही घोषित कर दिया गया है कि आपकी जो लिखित परीक्षा वो 16 नवंबर से स्टार्ट होकर 15 दिसंबर तक चलने वाली है। ठीक है साथियों, और उसके साथ ही साथ आपने देखा कि बहुत सारे ssc gd के फॉर्म रिजेक्ट हो गए हैं। वो साथी भी परेशान है क्या उनका admit card आएगा कि नहीं। और हाँ साथियों, जो पहली बार ssc gd के रिटन एग्जाम में बैठ रहे हैं या फिर जो पहले भी बैठ चुके हैं, ठीक है, दोनों के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। उससे पहले जो साथी चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। आपको यहाँ पर ssc gd से जुड़ी पल पल की अपडेट, वो सारी जानकारी जो आपके लिए आवश्यक है, मिलते रहेगी। ठीक है, चलिए अब आपके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो साथियों, मैं बताता हूं कि आपका जो रिटन एग्जाम का admit card है वो अभी बिल्कुल भी जारी नहीं हुआ है, लेकिन आप लोग देख रहे हैं बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर, आपको व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, हर जगह ये मिल रहा है कि आपका रिटन एग्जाम का admit card आ गया है। इसीलिए इसी के पर्पज से मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आया हूं। साथियों, मैं बता देता हूं, ssc gd ने अभी तक admit card जारी नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ आपका एप्लीकेशन स्टेटस चेक हो रहा है। ठीक है, एप्लीकेशन स्टेटस आप देख सकते हैं कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या फिर एक्सेप्ट हुआ है। अगर रिजेक्ट हुआ है तो ssc ने उसका कारण भी बता दिया है कि आपका जो ssc gd का फॉर्म था वो रिजेक्ट क्यों हुआ है। अब हम बताते हैं आपको admit card का प्रोसेस। तो साथियों, जो आपका मेन admit card है, जो आपका admit card है, वो तो रिटन एग्जाम के आपके 7 दिन पहले आएगा। कितने दिन पहले आएगा? 7 दिन। लेकिन आप Exam स्टार्ट होने से पहले, यानी कि 16 नवंबर से पहले, 8 से 10 दिन पहले, 8 से 10 दिन पहले आप अपनी एग्जाम सिटी और आप अपना Exam डेट और एग्जाम का शिफ्ट, जो कि 3 शिफ्टों में आपका रिटन एग्जाम होगा, ऑनलाइन लिखित परीक्षा, आप ये सब चेक कर पाएंगे। लेकिन आपका admit card नहीं जारी होगा। आपका admit card जारी होगा आपके रिटन एग्जाम से 7 दिन पहले। चाहे वो आपका 17 तारीख रहेगा तो उससे 7 दिन पहले जोड़ लीजिएगा, आपका 25 तारीख को रहेगा तो उससे 7 दिन पहले जोड़ लीजिएगा। ये नहीं कि 16 नवंबर से 7 दिन पहले सभी का admit card आ जाएगा। एक साथ सभी का admit card नहीं जारी होगा। आपके जैसे जैसे रिटन एग्जाम की डेट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे ज़्यादा से ज़्यादा admit card जारी होते जाएंगे। अब मैं बता देता हूँ, सबसे पहले एक बार फिर से क्लियर करता हूँ साथियों कि जो ssc gd का admit card है वो जारी नहीं हुआ है, आपका एप्लीकेशन स्टेटस चेक किया जा रहा है। उसके बाद आपका जो एग्जाम सिटी, एग्जाम डेट और एग्जाम की शिफ्ट है वो आपको रिटन एग्जाम स्टार्ट होने से 10-15 दिन पहले आपको पता चल जाएगा। रही बात आपके admit card की, तो वो आपका आपके रिटन एग्जाम डेट से सात दिन पहले आपको मिल जाएगा। ठीक है साथियों, बस इतनी जानकारी थी। बहुत जल्द नए वीडियो के साथ, नई जानकारियों के साथ, नए अपडेट के साथ मिलता हूँ आपको नए वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग चैनल से बने रहिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलता हूँ नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।